हाय गाइस, आपका स्वागत है आपके अपने show MKJ talks for investment in Hindi में। <laughs> कैसे हैं आप भाई? आज थी मंथली एक्सपायरी और अच्छी रही, अच्छा मुनाफा बुक किया। वैसे मैंने आज का काफ़ी मुनाफा कल ही बुक कर लिया था, पीछे भी बुक कर लिया था, पर आज भी अच्छी प्रॉफिट के साथ निकल गए। महीना ठीक निकल गया। इस वक्त मैं पढ़ रहा था, सब लोगों के मन में एक ही भय है जो बढ़ रहा है, क्या शेयर बाजार डूब जाएगा? हर व्यक्ति ये बात की चर्चा कर रहा है। मैं आपको समझाता हूं। देखिए, करेक्शन तीन प्रकार की होती है। एक होती है माइनर, एक होती है मेजर, एक होती है डीप। माइनर करेक्शन होती है जब बाजार पाँच से दस परसेंट गिरता है, मैक्सिमम बारह, तेरह, चौदह कह लीजिए, पंद्रह कह लीजिए। और मेजर करेक्शन होती है जब बाजार पंद्रह से पच्चीस परसेंट, मैक्सिमम तीस परसेंट तक गिरता है। और डीप करेक्शन होती है जब बाजार तीस परसेंट से ज़्यादा, पैंतीस, चालीस, पैंतालीस, पचास परसेंट तक गिर जाता है। डीप करेक्शन के नज़ारे आपने देख लिए थे कब? कोविड के चलते। उसके बाजार चढ़ा और जब चढ़ा तो बीच बीच में माइनर करेक्शन भी देख ली थी, पाँच सात परसेंट की, आठ परसेंट। अब ये बड़े दिनों के बाद एक भयंकर जो करेक्शन आई है, अट्ठारह हज़ार छः सौ से निफ्टी गिरा है। अगर मैं बात करूं, परसेंटेज कैलकुलेट करूं, अट्ठारह हज़ार छः सौ से गिरता गिरता बॉटम कितना बनाया इसने इस बार, पंद्रह हज़ार एक सौ तिरासी का, तो पंद्रह हज़ार दो सौ ले लेते हैं। चौंतीस सौ पॉइंट बाजार गिरा है। अब इस चौंतीस सौ को अट्ठारह हज़ार छः सौ का परसेंटेज बना लीजिए तो ये लगभग अट्ठारह परसेंट के आसपास आ जाता है। अट्ठारह, सवा अट्ठारह परसेंट के आसपास आ गया, साढ़े अट्ठारह तक आ गया। तो साढ़े अट्ठारह परसेंट तक की बाजार ने करेक्शन ली है जो कि डीप हो गई। अब ये करेक्शन यहां से आपका पच्चीस परसेंट तक, मैक्सिमम तीस परसेंट तक जा सकती है, जो थियोरेटिकली हम बात करते हैं, तब ये मेजर करेक्शन है। एक बात तो क्लियर है कि हम मेजर करेक्शन के फेज में हैं। लेकिन अगर हम सिर्फ इंडेक्स को छोड़कर अगर हम stocks पर फोकस करें तो आप पाएंगे stocks सब बहुत करेक्ट हो गए। और अगर इंडेक्स की परसेंटेज को रोके रखा है तो वो कुछ IT shares ने और दूसरा रिलायंस ने। रिलायंस देखिए अभी भी अपने पीक के आसपास है और रिलायंस एक बड़ा कमांड करता है एक बड़ी वेटेज, जिसके चलते जो है बाजार जो है टिका हुआ है। तो शेयर वाइज तो करेक्शन बहुत ज़्यादा हो गई, फोर्टी फिफ्टी परसेंट हो गई है। तो मेरे को पर्सनली लगता है कि बाजार यहाँ पर नीचे का लेवल मुझे लगता है चौदह से नीचे नहीं जाएगा। एक बार देख लेते हैं चौदह का अगर जाता है तो कितना हो जाता है। चौदह का बाजार चला जाता है तो चार हज़ार छः सौ की करेक्शन हो गई, डिवाइडेड बाय अट्ठारह हज़ार छः सौ, पच्चीस परसेंट के आसपास की करेक्शन हो जाएगी। तो लोअर साइड पे मुझे चौदह लगता है, पर अब चूंकि बाजार अभी इसने पंद्रह दो सौ का लेवल काटा है पीछे, तो मुझे लगता है एक अब पंद्रह सौ दो सौ इस वक्त मुझे लगता है मेजर सपोर्ट है। तो एक बारी जो है बाजार बढ़कर मेरा मन कहता है कि सोलह पाँच सौ से सत्रह हज़ार के बीच जरूर जाएगा, फिर ही एक बड़ी करेक्शन दिखाएगा, ऐसा मुझे लगता है। पर मेरा लगना लगाना ऑपरेटर के सामने मायने नहीं रखता है, पर इसका मतलब ये नहीं कि हम अपनी कोई एजम्पशन ही ना लें। अगर हम एजम्पशन नहीं लेंगे तो फिर हम ट्रेड भी नहीं कर पाएंगे। अब बात बेटा, मैं तो आपको सिखाता हूँ हर चीज़ ईमानदारी से, आपने महसूस किया, बच्चे खुश भी होते हैं कि सर आप सब कुछ ऑनेस्टली बता देते हैं, ये बहुत बड़ी बात है। अब देखिए मेरा एक अकाउंट है, दो अकाउंट है मेरे, एक मैडम के नाम से एक मेरे नाम से। तो एक अकाउंट में इक्विटी है seventy one point three eight percent, debt है ट्वेंटी एट परसेंट, तो यानी ट्वेंटी एट परसेंट डेट मेरे एक अकाउंट में आ गया। दोनों में लगभग इक्वली अमाउंट इन्वेस्टेड है। और अगर दूसरे अकाउंट में चला जाता हूं तो मेरा इसमें इक्विटी है फिफ्टी टू परसेंट और डेट है forty seven percent. Forty seven point two eight है, थ्री फाइव है, फोर्टी एट कह लो, forty eight plus twenty eight, दो हो गए ना फिगर्स। फोर्टी एट एक में है, ट्वेंटी एट दूसरे में है, डिवाइड बाय टू, तो थर्टी एट परसेंट पैसा अभी भी मेरा डेट में लगा हुआ है। Investment दोनों में लगभग सेम है। थर्टी एट परसेंट पैसा मेरा डेट में लगा हुआ है और सिक्सटी टू परसेंट पैसा मेरा stocks में इन्वेस्टेड है। तो जैसे मैं आपको बताता हूँ, प्यार का वादा फिफ्टी फिफ्टी, क्या है इरादा फिफ्टी फिफ्टी, आधा आधा फिफ्टी फिफ्टी। तो एम के जे फिफ्टी फिफ्टी स्ट्रेटजी के चलते हमने फिफ्टी फिफ्टी रखा हुआ था, बाजार गिरता गया, मैं डेट में से निकाल कर यहाँ लगाता गया। इस महीने मैंने काफ़ी investment किया, जैसे आपको पता है मैंने काफ़ी सारे डेट फंड रिडीम कराए थे पिछले दौरान। एक बड़ी बात है यार, फिगर बोलते हुए भी थोड़ा सा अजीब लग रहा है। <laughs> तो एक बड़ा फिगर जो है मैंने निकाल कर जो है डेट में से stocks में लगाया। अब मैं थोड़ा स्लो डाउन कर दिया क्योंकि बाजार थोड़ा उस लेवल से बढ़ गया। अब मैं नेक्स्ट अपना टारगेट रखा है पंद्रह के नीचे आएगा तो एक बड़ी रकम फिर निकाल के लगाऊंगा, और अगर नहीं भी नीचे आया तो भी लगाऊंगा, क्योंकि अभी मैंने थर्टी एट परसेंट तक डेट्स में रखा हुआ है जिसको मैं रिड्यूस कर सकता हूँ बड़े सेफली अब अट्ठारह परसेंट से, और बीस परसेंट तो डेट में रखना ही है क्योंकि उसके अगेंस्ट फिर मार्जिन ट्रेडिंग भी तो करते हैं ना हम लोग, तो उतना तो मुझे चाहिए। तो अब बाजार जो डूब सकता है वाली बात आती है वो यहीं तक आती है। अब कुछ अच्छे फैक्टर्स भी हैं। आज मैं न्यूज़ देख रहा था कि रशिया ने यूक्रेन को थोड़ा सा अपनी सेनाएं हटाई हैं ताकि वो वीट का एक्सपोर्ट कर सकें, यानी कहीं ना कहीं मामला सुधरता नज़र आ रहा है। और दूसरा आपने देखा होगा रशिया यूक्रेन की वॉर की भी इतनी आजकल चर्चा नहीं होती है। यूएस में सारे बुरे फैक्टर्स हो चुके हैं, आपका इंटरेस्ट रेट बढ़ गया, कंज्यूमर कॉन्फिडेंस इंडेक्स घट गया, अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ गई, रिसेशन की वो बातें कर रहे हैं, यानी अब ऐसा लग रहा है जैसे सारी बुरी बातें हो गई। ऑयल एक सौ बीस डॉलर के लपेटे में है। तो ये सब चीज़ें देखते हुए लगता है कि भाई मेजॉरिटी जो फैक्टर्स हैं ख़राब इनबिल्ट हो गए, लेकिन अब कुछ गुड न्यूज़ भी आ रही है, जैसे ऐसा माना जा रहा है कि इन्फ्लेशन जल्दी कंट्रोल में आ जाएगा, कमोडिटी प्राइस तेज़ी से गिर रहे हैं। तो मुझे लगता है कि हो सकता है ये जो पंद्रह दो सौ हो एक शॉर्ट पीरियड के लिए, जैसे अगले दो महीने के लिए यही बॉटम रहे, फिर देखेंगे दो महीने बाद क्या होता है। दो महीने आजकल के बाजार में बढ़ा है, और अगर ये कट भी जाता है तो मुझे नहीं लगता अभी बाजार चौदह से नीचे जाएगा। चौदह वैसे मैंने बहुत आगे की फिगर कर दी है, पंद्रह दो सौ से एकदम चौदह आपको पक्का आ जाएगा ऐसा नहीं है, हो सकता है पंद्रह दो सौ से काट के पंद्रह काट के फिर वापस आ जाए। तो कहने का तात्पर्य यह है कि बाजार जो है बहुत ज़्यादा अपनी करेक्शन ले चुका है, तो अब ऐसा कहीं भी नहीं फील होता कि यहाँ से डूब जाएगा। तो ये मेरी बात जो मुझे ओवरऑल लगती है, क्योंकि अब ऐसा कोई ऐसी नेचुरल कैलेमिटी आ जाए जिसका हमें पता नहीं है, या कोई वॉर बड़ी ड्रेस्टिक हो जाए तो मैं नहीं कहता। अदरवाइज मुझे लगता है कि मेजॉरिटी फैक्टर्स जो है प्राइस के अंदर इनबिल्ट हो गए और अब सिचुएशंस को सुधरना चाहिए। इंडेक्स लेवल पे भी आप देखेंगे, नैस्डैक की बात कर रहा था मैं, देख रहा था तीस परसेंट करेक्ट हो चुका है, भारतीय बाजारों में तो उस हिसाब से कम करेक्शन आई है। तो ओवरऑल मुझे ऐसा लगता है कि भाई अब जो है डाउनसाइड रिस्क और अपसाइड गेन लगभग बराबर बराबर के हिसाब से लगते हैं। वैसे मेरे को मन में प्रोबेबिलिटी अभी भी यही लगता है कि वही बात है ना, दो मन आए तो एक बार लगता है ज़्यादा पैसिमिस्ट हो जाए तो गिर जाएगा, और अगर ऑप्टिमिस्ट हो जाए नहीं यार कितना गिरेगा, बढ़ेगा। तो फिर मैं इसलिए फिफ्टी फिफ्टी मेरा ख्याल कहना उचित रहेगा, वाजिब रहेगा। फिफ्टी फिफ्टी परसेंट चांस है बाजार गिरे और बाजार बढ़े। तो ओवरऑल पोजीशनों को देखते हुए आपको अपने रिस्क रिवॉर्ड मैनेजमेंट को हिसाब में रखते हुए अगर आप ट्रेड करते हैं कोई दिक्कत नहीं है। एम के जे फिफ्टी फिफ्टी फॉलो करिए। दिक्कत उन्हीं लोगों के जिनके सारे पैसे इन्वेस्ट हो गए, जिन्होंने प्लान नहीं किया था, ओवर ट्रेड नहीं किया था। और एक बात मैं और देख रहा हूँ जो मुझे पॉजिटिव फैक्टर नज़र आ रहा है कि लोगों का इंटरेस्ट शेयर मार्केट से काफ़ी कम हो गया।
आप देखेंगे अपने आसपास के लोग जो बहुत पहले जब मैं कहीं जाता था तो लोग मुझसे share market share market share market की बात करते थे, कैसा चल रहा है सर शेयर्स में क्या ले ले। अब मैं जैसे मिलता हूँ लोगों से, बातचीत करता हूँ, नए नए लोगों से मिलता हूँ, तो कोई शेयर मार्केट की चर्चा ही नहीं करता है। इसका मतलब कहीं ना कहीं शेयर मार्केट लोगों के ध्यान से निकल रही है। और मैंने पास में देखा जब ऐसा होता है ना तो सूनर और लेटर बाजार भाग जाता है। तो ये मुझे एक कहते हैं ना गट फीलिंग या एक फीलिंग सी मुझे मिल रही है। आपका क्या विचार है, आपको क्या लगता है, आप कमेंट में बताइए। आपको क्या लगता है कि बाजार कितना गिर जाएगा? आपका मन क्या कहता है कि बाजार यहां से क्या दस हजार हो जाएगा? आपकी क्या फीलिंग है, अंदर से क्या गट फीलिंग कहती है, कमेंट में लिखिए। तो इस वक्त मेरे हिसाब से तो सारे अच्छे अच्छे शेयर्स, बढ़िया शेयर्स हर लेवल के अपने फंड्स के हिसाब से हमें डाइवर्सिफाई करके एक अच्छा पोर्टफोलियो बना लेना चाहिए। अभी तो इस बार मेरी एम एंड एम की यादों का मैंने कॉल बेची थी, वो I T M हो गई। कोल इंडिया की I T M होते होते रह गई। कल एक सौ नब्बे का रेट आ गया था, एक सौ नब्बे की कॉल बेची थी, फिर मैंने इसको स्क्वायर ऑफ करके अगले महीने की बेच दी, आज वो गिर गया। तो अब मैं देख रहा हूँ बड़े कितने महीनों के बाद मेरी पहली एक कॉल I T M हुई है। तो जब जब देखूंगा ना मेरी कुछ कॉलें I T M होनी शुरू हो गई हैं, तो इसका मतलब बुरा वक्त छंट रहा है और अच्छा वक्त आ रहा है। एक इंडिकेशन ये भी है। आपका क्या विचार है, आपको क्या लगता है, कमेंट में जरूर बताइए। आइए अब बात करते हैं देश की आन बान शान और हमारी जान nifty 50 की। मैं एक खास बात आपको बताता हूं, अभी शॉर्ट टर्म के पॉइंट ऑफ व्यू से जरा ध्यान से देखना, ये एक अपवाद बता रहा हूं। ऑल्दो मुझे लग रहा है कुछ ऐसे फैक्टर्स होते हैं ना जो मुझे इंकरेज करते हैं, भाई कुछ प्रॉब्लम आ रही है,
नहीं सर, वो आ गया डाटा।
अच्छा डेटा मैडम कह रही है आ गया है, मैं ले लूंगा आपसे, वो, वो डेटा शेयर करता हूँ ना, वो आ गया, मैडम ने निकाल लिया।
मैंने दिया, हाँ दिया।
अब अगर मैं बात करूं निफ्टी की, ध्यान से देखो, आज निफ्टी गिरा है ना, नोट करो, और निफ्टी बैंक बढ़ा है आधा परसेंट। अब जब कोई इंडेक्स बढ़ता है, कोई शेयर का रेट बढ़ता है, तो उसका पुट का प्रीमियम कम होना चाहिए या बढ़ना चाहिए? वीडियो को पॉज करके कमेंट में लिखिए आप। उम्मीद करता हूं आपने लिख दिया और आप मानेंगे अगर शेयर्स की वैल्यू, इंडेक्स की वैल्यू ऊपर जाती है तो उसकी कंसर्न पुट के प्रीमियम गिरते हैं। पर आप एक खास बात देखना, आज निफ्टी बैंक सुधरा है, लेकिन इसमें खास बात देखिए आप, ये देखिए, ये मैं बता रहा हूं ती, तीस हजार की पुट है ये, तीस हजार की देखिए निफ्टी बैंक की, इसका प्रीमियम आधा परसेंट बढ़ा है। कल दो सौ तिहत्तर पचहत्तर पे बंद हुई थी, आज दो सौ पचहत्तर रुपये पाँच पैसे बंद हुई, आधा परसेंट प्रीमियम बढ़ा है, जबकि निफ्टी बैंक का इंडेक्स भी आधा परसेंट बढ़ा है। अपवाद है। ये देखिए दूसरा, ये जुलाई की है, ये साढ़े तीन परसेंट बढ़ा है, एक सौ आठ पे कल बंद हुआ था, आज एक सौ साढ़े बारह पे बंद हुआ है, यानी ये भी बड़ा अपवाद है। जुलाई का साढ़े तीन परसेंट बढ़ गया और अगस्त का भी बढ़ गया। अब एक बात और देखिए, मैं आपको बताऊं, विक्स भी कम हुआ है, चाहे फ्लैट ही रहा कम ही हुआ है। या तो विक्स बढ़ जाता ना, हम कहते हैं भाई वोलेटिलिटी बढ़ गई तो प्रीमियम बढ़ गया, ऐसा भी नहीं है, विक्स कम ही हुआ है। और निफ्टी बैंक आप फिर देख लीजिए आधा परसेंट बढ़ा है, एक इंडेक्स आधा परसेंट, जो, जो अगस्त वाला पुट का प्रीमियम है वो आधा परसेंट बढ़ गया और जुलाई वाला तो साढ़े तीन परसेंट बढ़ गया। तो ये एक इशारा कर रहा है कि बाज़ार में अभी भी गिरावट एक्सपेक्टेड है। ये मैं आपको डेटा के बेसिस पे बता रहा हूँ, सच क्या है वो तो सामने आ जाएगा। आपको ये डेटा जो मैंने आपको दिया ये तो समझ गया कि हमारा बनाया हुआ डेटा नहीं है, इंटरनेट पे अवेलेबल, आप खुद चेक कर सकते हैं। आपकी क्या फीलिंग है कमेंट में बताइए। अब मैं आपको आज एफ आई की बता देता हूँ, लॉन्ग शॉर्ट बताना कितना है एफ आई का,
सर एक सेकंड। सर ये इंडेक्स में 14.7 हो गया और स्टॉक में 60.86।
ये है जी आज का। तो आज बाजार गिरा है हल्का फुल्का और अभी भी वो इंडेक्स में कमी कर दिया उन्होंने अपनी होल्डिंग। तो ध्यान से देखा जाए तो ऊपर के रेटों पे इन्होंने काटा है, इन्होंने बढ़ाया था इस रेंज में, यहाँ से बढ़ा रहे थे पंद्रह तीन सौ पचास, पंद्रह दो सौ, तीन सौ से बढ़ाना शुरू किया था और अब इन्होंने घटा के काफ़ी फिर देखा जाए लोअर लेवल पे आ गए, वही पंद्रह पैंतालीस, तेरह पैंतालीस का लो बनाया था ना, फिर चौदह पॉइंट सात परसेंट पे आ गए। पर फ़र्क यह है कि जब तेरह पैंतालीस का लो बनाया था तो stocks में लॉन्ग ज़्यादा थी, अब stocks में लॉन्ग कम है, लॉन्ग और ज़्यादा है रिलेटिवली। तो मुझे लगता है कि आने वाले वक्त में हम stocks में वोलेटिलिटी देखेंगे, stocks में हो सकता है अपनी लॉन्ग थोड़ी कम करें, इंडेक्स में लॉन्ग बढ़ाएंगे, ऐसा मुझे लगता है। पर ऑपरेटर भैया कुछ भी कभी भी कर सकते हैं। तो अभी तो इंडेक्स में लॉन्ग घटा रहे हैं, तो आप देख सकते हैं। और पूरा काफ़ी लंबे पीरियड का दिया हुआ है और दो दिन लगातार बाजार नेगेटिव हुआ है, एक दो तीन चार दिन लगातार पॉजिटिव था। आज अगर कैश सेगमेंट में देखें तो टक्कर का गेम है, ग्यारह सौ अड़तीस करोड़ की नेट बिकवाली है एफ आई की और डी आई की तेरह सौ अठहत्तर करोड़ की है, दो सौ चालीस करोड़ का नेट आज बड़े दिनों के बाद खरीदारी आई है, जिसके चलते निफ्टी बैंक तो स्ट्रांग था पर nifty 50 गिर गया। अब अगर हम बात करें अंतर्राष्ट्रीय बाजारों पर एक नज़र मार लेते हैं, क्योंकि आज माहौल ख़राब है, यूएस काफ़ी गिरा हुआ था जब मैंने लास्ट देखा था। देखिए डाउ जोन्स सवा परसेंट गिरा हुआ है, S and P five hundred डेढ़ परसेंट से थोड़ा कम गिरा हुआ है, नैस्डैक दो परसेंट गिरा हुआ है, स्मॉल कैप सवा परसेंट गिरा हुआ है। ब्राज़ील और कनाडा दोनों पौने दो परसेंट गिरे हुए हैं। यूरोप में हाहाकार है, सारे इंडेक्स लाली लाली में, और सबसे बड़ी गिरावट आप देखेंगे मिलन में है 2.68% की, लंदन में है 2.2% की, स्टॉकहोम में है 2.18% की और मॉस्को तो सात परसेंट गिरा हुआ है, यानी इस वक्त हाहाकार है। एशियाई बाजारों की बात करें तो एशियाई बाजार भी बुरे ही बंद हुए।
सिडनी यानी ऑस्ट्रेलिया और जापान दोनों डेढ़ से दो परसेंट की गिरावट के साथ बंद हुए। ताइवान वेटेड पौने तीन परसेंट की गिरावट, कॉस्पी दो परसेंट की गिरावट, हांगकांग आधा परसेंट गिरावट। सिर्फ चाइना के बाजार थे जो हरियाली में बंद हुए। हमारा S G X nifty 50 future इस वक्त थोड़ा सुधर गया है। हमारे बाजार बंद हुए पंद्रह सात सौ अस्सी पर, अभी पंद्रह सात सौ ग्यारह पे है। मैं थोड़ी देर पहले देखा था, आधा घंटा पहले, एक घंटा पहले, तो ये पंद्रह हज़ार छः सौ अस्सी सत्तर के आसपास था, सौ पॉइंट से ऊपर गिरा हुआ था। तो आज अगर बाजारों की पोजीशन देखिए, कल बाजार बंद हुए पंद्रह हज़ार आठ सौ मान के चलिए, आज पच्चीस पॉइंट की गैप डाउन ओपनिंग करते हैं, खुलते ही आज का पीक बना लेते हैं पंद्रह हज़ार आठ सौ नब्बे का, एक बड़ा पीक बनाते हैं, फिर गिरते जाते हैं, फिर यहाँ से काफ़ी ऊपर कवरिंग कर लेते हैं, फिर बाद में उसी लेवल को काटते हुए आखिरी क्षणों में पंद्रह सात सौ अट्ठाईस का बॉटम बनाकर पंद्रह हज़ार सात सौ अस्सी पर बंद हो जाते हैं। तो बाज़ारों में आज जो है मारामारी रही। अगर अब आप भागने वाले शेयर देखेंगे तो ब्रिटानिया तेज था, एक्सिस बैंक तेज था। एक्सिस बैंक पे कल याद है मैं वीडियो लेके आया था, आज सवा ग्यारह रुपये बढ़ा हुआ है। कल मैंने इसके छः सौ शेयर लिए थे। H D F C life, S B I, Divi's lab, S B I, Kotak Mahindra, मैं तो यही कर रहा हूँ ना, सारे अच्छे अच्छे शेयर्स एक्यूमुलेट कर रहा हूँ, रुकूंगा नहीं मैं, रुकेगा नहीं। और गिरने वालों में सबसे आगे था बजाज ऑटो, आज खैर एक्स डिविडेंड भी हुआ है, Cipla, Eicher motor, B P C L, Tech Mahindra, Bajaj finance, J S W steel. और गिरावट वाले शेयर भी अच्छे गिरे हुए थे और बढ़त वाले शेयर ठीक ठीक बढ़े हुए थे, क्योंकि सबसे ज़्यादा बढ़त पौने दो परसेंट के आसपास की थी और सबसे ज़्यादा गिरावट सवा चार की थी। अब इंडेक्स कुछ रेंज बाउंड हो गया। अगर देखिए ना, ये चार दिन का इंडेक्स कुछ रेंज बाउंड चल रहा है और आज की कैंडल तो आप देख ही रहे हैं, लाल बनी है और ऊपर जाके नीचे काफ़ी आ गई है। एमएसडी चार्ट पे तो मजबूती है अभी, बुलिश क्रॉसओवर स्ट्रॉन्ग ही हो रहा है। आरएसआई पे कमजोरी है, चौवालीस है, पर आरएसआई चालीस के ऊपर ठीक है, कोई चिंता की बात नहीं, पैनिक की बात नहीं। अब ये वीकली एक्सपायरी की बात करें अगर, अब जो आने वाली सात जुलाई को पंद्रह आठ सौ के लपेटे में बाजार हुआ, पंद्रह आठ सौ पे पुट का ओपन इंटरेस्ट हाईएस्ट है और सोलह हज़ार पे कॉल का ओपन इंटरेस्ट हाईएस्ट है। ज़्यादा डिटेल में कल चर्चा करेंगे क्योंकि आज तो जस्ट देख ही रहे हैं। अब जो नई एक्सपायरी है वो जुलाई एक्सपायरी अट्ठाईस जुलाई को एक्सपायर होगा और अगर आप देखेंगे पंद्रह हज़ार पे मैक्सिमम पुट का ओपन इंटरेस्ट है और सोलह पाँच सौ पे कॉल का ओपन इंटरेस्ट है हाईएस्ट। पिछली एक्सपायरी पे आप देखेंगे याद था आपको सत्रह हज़ार पे और पंद्रह हज़ार पाँच सौ पे रहता था नॉर्मली, अब पंद्रह पे चला गया पुट का और सोलह पाँच सौ पे चला गया कॉल का, यानी कहीं ना कहीं दोनों लोगों के मन में घबराहट है और पंद्रह पाँच सौ पे मैक्सिमम पेन है। पीसीआर जो है अगर आप देखें तो मंथली वाला तो ओवर बॉट ही कहा जाएगा और वीकली वाला न्यूट्रल और ओवर बॉट के बीच में है।
निफ्टी बैंक कल बंद हुआ था तैतीस हज़ार दो सौ सत्तर पर, आज गैप डाउन ओपनिंग करता है लगभग नब्बे पॉइंट्स की। खुलते ही एक बड़ा शार्प राइज करता है और एक पीक बनाता है तैतीस हज़ार छः सौ साठ के आसपास का, फिर गिरकर वोलाटाइल ही रहता है सारा टाइम। और यहाँ पर एक बॉटम बनाता है तैंतीस हज़ार एक सौ अस्सी के आसपास की, और आखिरी क्षण में भी वहीं पहुँचने की कोशिश करता है और 155 पॉइंट बढ़कर तैंतीस चार सौ पच्चीस में बंद होता है, लगभग आधा परसेंट बढ़ता है। पर इसमें अपवाद ये था कि जुलाई और अगस्त का तीस हज़ार का जो पुट का प्रीमियम बढ़ गया, जो एक खतरे का संकेत है। ये जो मैंने आपको एक नया डाटा दिया, हर बार कुछ नई चीज़ लेके आता हूँ, ये आपको कैसा लगा कमेंट में बताइए। आज एक्सिस बैंक टॉप परफॉर्मर था, एसबीआई, कोटक, आईसीआईसीआई बैंक भी हरियाली में थे। गिरने वालों में bank of Baroda, PNB, Bandhan bank के बैंड बजा हुआ था। इंडसइंड बैंक में भी एक ठीक ठाक गिरावट देखने को मिली। कैंडलस्टिक चार्ट की बात करें तो ये वाला गैप तो फिल हो गया जो कल क्रिएट हुआ था, वो तो आज फिल हो गया। अब तो यही वाला इधर गैप एक बचा हुआ है, पर वीकनेस तो साफ ही नज़र आ रही है। और बुलिश क्रॉसओवर थोड़ा सा मजबूत हुआ है, पर बार्स बहुत छोटे हैं, यानी अभी बहुत बुलिश क्रॉसओवर मजबूती नहीं है। आरएसआई भी थोड़ा मेंटेन्ड है 43 के लेवल पर। तैंतीस चार सौ पच्चीस पर बाजार बंद हुआ। वीकली एक्सपायरी की बात करें तो तैंतीस हज़ार पे पुट का ओपन इंटरेस्ट, तैंतीस पाँच सौ पे कॉल का ओपन इंटरेस्ट हाईएस्ट है, यानी बाजार अभी तैंतीस हज़ार और तैंतीस पाँच सौ के लपेटे में नजर आ रहा है। वीकली पीसीआर ओवरसोल्ड है, मंथली पीसीआर ओवर बॉट है, दोनों लगभग उतने उतने ओवरसोल्ड और ओवर बॉट है। वो पंद्रह सोलह पॉइंट नीचे है तो वो पंद्रह पॉइंट ऊपर है। आज मेरे अट्ठारह ट्रेड थे। प्रभु के आशीर्वाद से, प्रभु की कृपा से, आपकी शुभकामनाओं से एक लाख से ऊपर का प्रॉफिट हुआ। अच्छा रहा क्योंकि आपको याद होगा मेरे तीन कॉलें बेची हुई थी चौंतीस हज़ार की, उनमें मोटा प्रॉफिट हुआ एक बीस का। दो मैंने एक कल बुक कर लिए थे, एक आज बुक करा। तो कल मैं वो बत, मैडम को बताया नहीं था ना, मैडम ने आपको अलग से बताया था। दोनों दिन में कुल मिला के अच्छे प्रॉफिट हो गए। ये सारी पोजीशन है नाइन स्क्वायर ऑफ और मैं आपको थोड़े सौदे दिखाता हूँ आज के। एमरल्ड सफायर के तीन ट्रेड थे, तीनों नई पोजीशन थी। अच्छा देखो, ये मैंने MKJ put call spread, neutral put call spread strategy बनाई थी, जिसमें प्रॉफिट जरूर होता है। इसमें अगर बाजार पंद्रह पाँच सौ और पंद्रह आठ सौ पचास के बीच में रहता है इस रेंज के अंदर, तो मेरा सौ पॉइंट का मिनिमम गेन था। सौ इंटू पचास करेंगे तो मिनिमम प्रॉफिट पाँच हज़ार का था। पंद्रह पाँच सौ के नीचे बाजार गिरता तो मेरा प्रॉफिट कम होता जाता और मेरा ब्रेक इवन यहाँ पे आता था पंद्रह तीन सौ पचास पे, नीचे पे पंद्रह तीन सौ पचास। ऊपर पे अगर पंद्रह आठ सौ पचास के ऊपर जाता तो मेरा ब्रेक इवन पॉइंट आता सोलह हज़ार पचास पे।
तो बाजार जो बंद हुआ आज पंद्रह हज़ार आठ सौ के नीचे बंद हुआ है। मैं आठ सौ ऊपर चाह रहा था ताकि मेरा प्रॉफिट ज़्यादा निकले, पर वो बंद हुआ सात सौ अस्सी पर। तो मेरे को लगभग इसमें कितना प्रॉफिट हुआ?
सात हज़ार आठ सौ पचास।
वो ऐसे हो गया ना, सात सौ अस्सी बंद हुआ तो तीस पॉइंट और जोड़ लो, क्योंकि इस इस रेंज के बीच में इतना प्रॉफिट था ना, इसके ऊपर बंद हुआ तीस पॉइंट, तो एक सौ तीस हो गया। एक सौ तीस को पचास से मल्टीप्लाई कर दो जीरो, पैंसठ सौ आता है प्रॉफिट,
सेवन एट फाइव ज़ीरो है।
ठीक है ना। इसके अलावा मैंने प्रीमियम भी तो गेन किया ना, यहाँ तो पैसे सेवन सिक्सटी फाइव हंड्रेड आ गया ना मेरा प्रीमियम का, अगर प्रीमियम का टोटल करेंगे तो नेट में मुझे प्रीमियम मिला है, वो सब मिला के मेरा प्रॉफिट कितना आया?
Seven eight five zero.
Seven eight five. तो ये थे, एक अच्छी स्ट्रैटेजी है। ऑल्दो मैंने एक ही लॉट में लगाई थी। एक ही लॉट का मतलब ये है कि अगर ट्रेड पंद्रह पाँच सौ पचास के नीचे जाता या पंद्रह आठ सौ पचास के ऊपर जाता ब्रेक इवन पॉइंट से, तो मुझे एक पुट खरीदनी पड़ती, एक लॉट खरीदना पड़ता या बेचना पड़ता, गिरता तो खरीदना पड़ता, बेच बढ़ता तो बेचना पड़ता, और दोनों का मेरे पास अरेंजमेंट था। निफ्टी बैंक में मैंने एक स्ट्रैंगल बनाया था जो मेरा बड़ा कामयाब रहा। इसके तीन लॉट थे, इसके भी तीन लॉट थे, इसके दो लॉट तो आज स्क्वायर ऑफ किए हैं, इसका ए दो लॉट कल स्क्वायर ऑफ कर दिया था, इसका एक थोड़े दिन पहले कर दिया था। इसमें अगर आप देखेंगे तो मुझे एक लाख तीस हज़ार के आसपास का प्रॉफिट था टोटल, और इसमें उन्नीस हज़ार कुछ, पहले भी कुछ प्रॉफिट कमाया तो मिला के अच्छा था। डिक्सन की एक कॉल बेची थी जो आज ओटीएम हो गई। आरती इंडस्ट्रीज ना सात सौ का था, साला सिक्स नाइन्टी एट पॉइंट सेवन पे बंद हुआ है, सात सौ के ऊपर चला गया, फिर गिर गया, ऊपर चला गया, फिर गिर गया। अब मैं इसके पैसे डाल दूंगा, मैंने स्क्वायर ऑफ तो किया नहीं क्योंकि इसका प्रीमियम सात रुपये दिखा रहा था, मैंने कहा पागल हूँ मैं इसको स्क्वायर ऑफ करूँ, मैंने किया नहीं। तो अभी इसका स्क्वायर ऑफ तो किया नहीं, तो अब इसकी डिलीवरी मुझको आ जाएगी, तो आज मैं पैसे डाल दूंगा अभी वीडियो के बाद, तो डिलीवरी आ जाएगी। इसका आपको याद होगा मैंने कॉल बेची थी जो ओटीएम हो गई थी, जिसकी मैंने डिलीवरी छोड़ी थी, एक लाख अस्सी हज़ार के आसपास का प्रॉफिट हुआ था। आज इसकी पुट जो है वो ओटीएम हो गई, कॉल आईटीएम हो गई थी, पुट ओटीएम हो गई, सत्रह हज़ार इसमें और बच गए। और ये वाली मैंने स्क्वायर ऑफ कर दी, ये भी आज बड़ा तमाशा कर रही थी, सोलह रुपये में स्क्वायर ऑफ करके मैंने इसके करीबन दो सौ शेयर परचेज किए हैं आज। इसमें मुझे अड़तीस सौ का प्रॉफिट हुआ तो मैं दो सौ शेयर खरीद ली। दो सौ शेयर भी अगर आप देखोगे ना, लगभग सत्रह रुपये का इसमें कॉस्ट मेरी कम हो जाती है। तो ये थे आज के सारे के सारे समाचार। तो बेटा आपको ना समझना पड़ेगा, शेयर बाजार इतना आसान नहीं जितना आप सोचते हैं। अच्छे वक्त पे ग्रीडी होना चाहिए, आप डर जाते हैं, फियरफुल हो जाते हैं, और जब भाग रहा होता है बाजार ग्रीडी हो जाते हैं। ये ग्रीड और फियर के बोलना तो आसान है, when others are greedy become fearful, when others are fearful become greedy, हो नहीं पाते हैं। और मैं पूरी कोशिश कर रहा हूँ ऐसा होता रहा। तो इसकी आप लाइव डेमोज दे सकते हैं। मेरे व्हाट्सएप के स्टूडेंट के फ़ोन नंबर है सत्तर ग्यारह तीन सौ तेईस जीरो सतहत्तर, seventy eleven three twenty three zero double seven, description box में भी दिया है। मेरी टीम को कॉल के लिए वो कॉल करिए, वो आपको स्टूडेंट बनाने में हेल्प करेंगे। या यूट्यूब के स्टूडेंट बन सकते हैं, सब्सक्राइब के साथ ज्वाइन का बटन आ रहा ठोक दीजिए। अच्छा DMAT Account खुलवाना हो, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। और मेरा Telegram channel जरूर ज्वाइन करिए, उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। इसी के साथ साथ bye bye, God bless you, happy investing, और आप stock market के बेताज बादशाह बने।